दिन की शुरुआत पाठ पूजा से ही होती है, मगर पूजा के दौरान हम कई बार बहुत सी बातों को अनदेखा कर देते हैं जो हमारे लिए आगे चलकर किसी परेशानी का कारण साबित हो सकती हैं। आमतौर पर हम अपने घरों में पूजा करते हैं और पूजा के दौरान कई बार ऐसा होता है कि कलश में से पूजा का पानी जमीन पर गिर जाता है या पूजा की थाली हमारे हाथ से छूटकर गिर जाती है या फिर थाल का कोई सामान जमीन पर बिखर जाता है। तो चलिए जानते हैं पूजा करते समय पानी का गिरना शुभ होता है या अशुभ। पूजा के लिए कलश में जल भरकर ले जाते समय अगर हाथ से छूट जाए तो इसे भी अच्छा शगुन नहीं मानते हैं। जल से भरा लोटा, ग्लास का हाथ से छूटकर पानी का बिखर जाना भी शुभ नहीं मानते हैं। पानी का बर्तन का हाथ के गिर जाना ऐसा मानते हैं कि पितर यानी पूर्वज नाराज है, इससे परिवार में परेशानी आती है। ऐसा भी मानते हैं कि कोई व्यक्ति आपके यहाँ आने वाला है जो भूखा प्यासा होगा। यह इस बात का भी संकेत है कि परिवार पर कोई बहुत बड़ा कर्ज आने वाला है। यह घर में दरिद्रता का भी संकेत होता है। पूजा करते समय यदि पूजा की सामग्री या आरती की थाली नीचे गिर जाए तो माना जाता है कि पूजा स्वीकार नहीं हुई है। यह आने वाले समय में किसी विपत्ति के आने का भी संकेत है। अगर कभी ऐसा कुछ आपके साथ घटित होता है तो इसे किसी आने वाली परेशानी का संकेत समझा जा सकता है। इसका अर्थ है कि किसी विशेष देवता की आपके ऊपर नाराजगी बनी हुई है, इसलिए इसके लिए आपको अपने घर में एक बार हवन करा लेना चाहिए। इससे वातावरण शुद्ध होता है तथा यह आपके मस्तिष्क में सकारात्मक विचारों को भरने में मददगार साबित होता है। ऐसे में भगवान से प्रार्थना करनी चाहिए कि वह आने वाले वक्त में आपके साथ सब कुछ अच्छा करे और आपके ऊपर आने वाले सभी संकटों को टाले।